हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके मध्य एक विशेष क्लास लाए हैं। इस क्लास के अंतर्गत हम आपको BSc agriculture fifth semester production technology of fruit and plantation crops अर्थात फल तथा रोपण फसलों की उत्पादन तकनीकी के बारे में जानेंगे। इससे आने वाले कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आज हम आपके बीच मध्य बैठकर एक चर्चा करेंगे। दोस्तों, यह प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो समय को नष्ट ना करते हुए बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। और आज का पहला प्रश्न है कि फलों के उत्पादन से आप क्या समझते हैं? फलों के उत्पादन से आप क्या समझते हैं? तो आपको बता दें, फलों का उत्पादन दो तरीके से किया जाता है। एक होता है उष्णकटिबंधीय फल, एक होता है उपोष्णकटिबंधीय फल। जो उष्णकटिबंधीय फल होते हैं वो निम्न प्रकार होते हैं और वो कौन-कौन से होते हैं आइए जानते हैं। जो उष्णकटिबंधीय फल होते हैं वो होते हैं आम, केला, पपीता, अनानास, शरीफा, कटहल, काजू, चीकू, ब्राजील नट एवं कमरख इत्यादि होते हैं। तो जो फल किस तरीके में उगाए जाते हैं, तो फल दो तरीकों में उगाए जाते हैं। किस तरीके से? उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय। अब जानते हैं कि उपोष्णकटिबंधीय फल कौन-कौन से होते हैं। तो होते हैं अंगूर, अंजीर, संतरा, नींबू, अमरूद, एवोकेडो, लीची, बेर, खजूर, फालसा, अनार, आंवला, लोकाट इत्यादि। ये सभी उपोष्णकटिबंधीय फल के अंतर्गत आते हैं। और दोस्तों, उष्णकटिबंधीय फलों को इंग्लिश में ट्रॉपिकल फ्रूट्स और उपोष्णकटिबंधीय फलों को सब ट्रॉपिकल फ्रूट्स के नाम से भी जाना जाता है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अपना अगला प्रश्न है कि फलों के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो दोस्तों, हम में से सभी छात्र जानते होंगे कि फलों के उत्पादन में भारत में भारत का विश्व में स्थान दूसरा है और नंबर एक पर चीन आता है। कि चीन के बाद दुनिया में फलों और सब्जियों के उत्पादन में भारत दूसरे नंबर पर है। तो दोस्तों, अगर आपको प्रश्न बढ़िया लगते हैं तो आप वीडियो ज़्यादा लाइक करें, जिससे कि हमको आगे मोटिवेशनल मिलता है और हम आपके लिए अत्यधिक और से अच्छे से ज़्यादा प्रश्न लाने का प्रयास करते रहते हैं। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है कि रोपण कृषि क्या है, वर्णन कीजिए। रोपण कृषि क्या है और वर्णन कीजिए। तो इसका सही उत्तर है कि उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में की जाने वाली कृषि की वह विधि जो एक बड़े भूभाग में उन्नत किस्म के बीजों, कीटनाशकों एवं आधुनिक कृषि यंत्रों के साथ एक निश्चित फसलों का उत्पादन बड़े पैमाने पर व्यापारिक व निर्यात के उद्देश्य की पूर्ति के लिए की जाती हो, उसे रोपण कृषि या PLANTATION AGRICULTURE कहते हैं। तो रोपण कृषि या PLANTATION AGRICULTURE क्या है? तो वह कृषि जो एक बड़े भूभाग पर उन्नत किस्मों के बीजों एवं कीटनाशकों एवं आधुनिक कृषि यंत्रों के साथ निश्चित फसलों का उत्पादन बड़े पैमाने और व्यापारिक एवं निर्यात के उद्देश्यों के प्रति किया जाता हो, उस कृषि को रोपण कृषि कहते हैं।
बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि हमारे देश में सबसे प्रमुख रोपण फसल कौन सी है, संक्षेप में वर्णन कीजिएगा। तो हमारे देश में प्रमुख यानी कि निम्न प्रकार से कुछ फसलें जो प्रमुख रूप में रोपण के लिए प्रयोग की जाती हैं, जैसे कि नारियल, सुपारी, ताड़, काजू, चाय, कॉफ़ी तथा रबड़ और गौण रोपण फसलें जैसे कोको है। तो भारत में काजू सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता दोनों ही है और दशमलव चौबीस मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र से काजू का कुल उत्पादन लगभग दशमलव सत्तावन मिलियन टन है और सुपारी के उत्पादन में भी भारत पहले ही स्थान पर है। दोस्तों, यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यह दोस्तों प्रश्न 2017 में पूछा गया था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि लीची में फलों के फटने का कारण क्या है, या लीची के जो फल होते हैं वो किसके कमी या किस कारण फट जाते हैं। तो इसका सही उत्तर है कि लीची की बागवानी में आने वाली यह एक प्रमुख समस्या है, क्योंकि यह समस्या अधिकतर ही लीची के फलों में बनती रहती है जब इसकी बागवानी या खेती या कृषि की जाती है। यह समस्या उन क्षेत्रों में अधिक होती है जहां फलत के समय वायुमंडलीय आर्द्रता बहुत ही कम तथा तापमान बहुत ही अधिक होता है। जब वातावरण का तापमान 38 डिग्री सेल्सियस से अधिक तथा वायुमंडलीय आर्द्रता 60 प्रतिशत से कम होने लगती है तब फल फटने लगते हैं। इसके अलावा बाग की अनियमित सिंचाई, मिट्टी में नमी के कम होने के बाद भारी सिंचाई या फल पकते हैं, समय वर्षा होना आदि कुछ ऐसे कारण हैं जिससे फल फट जाते हैं। तो दोस्तों, इसका जो मेन कारण है वो यह है कि वातावरण का जब तापमान 38 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो जाए तथा वायुमंडलीय आर्द्रता 60 प्रतिशत से कम होने लगती है तब फल फटने लगते हैं। इसके अलावा बाग की अनियमित सिंचाई, मिट्टी में नमी के कमी कम होने के बाद भारी सिंचाई या फल पकते समय यदि वर्षा हो जाती है तो ऐसे कारण हो जाते हैं जिससे कि जो लीची का फल है वो फट जाता है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि अमरूद का रोपण किस प्रकार किया जाता है, समझाइए। तो आइए जानते हैं कि अमरूद का रोपण किस विधि से किया जाता है। तो रो अमरूद के पौधे लगाने के लिए साठ गुणा साठ गुणा साठ सेमी आकार के गड्ढे तैयार किए जाते हैं। इन गड्ढों को 15 किलोग्राम अच्छी सड़ी गोबर की खाद के साथ तथा मिट्टी के मिश्रण से भरकर वर्षा ऋतु में पौधे लगा दिए जाते हैं। पौधों की दानों तरफ से आपसी दूरी चार दशमलव पाँच से सात दशमलव पाँच मीटर तथा औसतन दूरी छः मीटर रखी जाती है। तो जो अमरूद के पौधे हैं वो किस मौसम में लगाए जाते हैं? तो यह वर्षा ऋतु में लगाए जाते हैं और जिनके गड्ढों का आकार होता है वो साठ बाई साठ बाई साठ होता है और इनके गड्ढों में पंद्रह किलोग्राम अच्छी सड़ी गोबर की खाद तथा मिश्रण का मिट्टी का मिश्रण भरकर पौधे लगाए जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों, यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके लिए ये प्रश्न नंबर सात है, क्योंकि यह प्रश्न आपकी हर बार हर परीक्षा में पूछा जाता है कि अमरूद के कैंकर रोग की रोकथाम पर संक्षेप में वर्णन कीजिएगा। यह कभी प्रश्न बनता है कि अमरूद के कैंकर रोग से आप क्या समझते हैं या अमरूद में कैंकर रोग किस प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं। तो अब बात करते हैं अमरूद के कैंकर रोग की रोकथाम और संक्षेप में वर्णन के लिए। तो यह एक डिप्लोडिया नेटोलेंसिस द्वारा वर्षा ऋतु की एक फसल पर अधिकतर पैदा होता है। तो क्या है? तो यह डिप्लोडिया नेटालेंसिस के द्वारा वर्षा ऋतु की फसल पर अधिकतर पैदा होता है। इसमें फल पर गोल काले कठोर धब्बे पड़ जाते हैं तथा दो अनुपात दो अनुपात पचास बोडो मिश्रण का छिड़काव दो माह के अंत पर करना चाहिए तथा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड के दशमलव चार प्रतिशत घोल तथा जीरम के चार दशमलव चार प्रतिशत घोल को किसी स्ट्रिकर का जैसे टेनक या ट्रीट्रॉन के साथ अगस्त से पंद्रह नवंबर तक इसका छिड़काव करा देना चाहिए, जिससे कि यह जो कैंकर रोग है या इसके लक्षण हैं वो नहीं दिखाई देते हैं और फसल को हानि कम पहुंचती है। अगला प्रश्न है कि रूट स्टॉक क्या है। दोस्तों, यह भी प्रश्न कैंकर रोग की तरह बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह प्रश्न भी बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है कि रूट स्टॉक क्या है। एक होता है रूट रोग, एक होता है रूट स्टॉक। तो दोस्तों, यह रूट स्टॉक है। आइए जानते हैं कि रूट स्टॉक क्या होता है। तो रूट स्टॉक जड़ों के सिस्टम और सेब के अधिकांश पौधों के निचले ट्रक का एक छोटा सा हिस्सा होता है, जिस पर आनुवंशिक रूप से अलग-अलग गुणों वाले फल देने वाले भागों को ग्राफ्टिंग या कलम के द्वारा पौधों को तैयार किया जाता है। कभी-कभी आनुवंशिक रूप से अलग-अलग एक तीसरे भाग को भी रूट स्टॉक एवं फल देने वाले भाग के बीच में ग्राफ्टिंग किया जाता है, जिसे इंटरसेटम भी कहा जाता है। तो इंटरसेटम किसे क्या कहा जाता है कि जो भाग होता है छोटा सा किसी भी फल की जड़ का, उसमें जो फल देने वाला जो भाग होता है जिसमें ग्राफ्टिंग की जाती है उसे इंटरस्टेम कहते हैं। अब दोस्तों अगला प्रश्न बनता है कि अगला प्रश्न है कि सघन बागवानी के कोई पाँच लक्षण बताइए या सघन बागवानी से कोई पाँच लाभ बताइए जो अत्यधिक लाभदायक हो। तो पहले जानकारी लेते हैं कि सघन बागवानी होती क्या है।
तो आपको बता दें, सघन बागवानी वह है जिसके द्वारा गुना, जिसके द्वारा अधिक वृद्धि की जा सके, जिससे अपने देश की कुपोषण को दूर करने के लिए प्रति व्यक्ति फलों की उपलब्धता बढ़ाने एवं किसानों को आत्मनिर्भर बनाने में यह तकनीक कारगर साबित हो सकती है। क्या हो सकती है कि इस तकनीक के कारण कई गुना अधिक फसल में वृद्धि की जा सकती है और मुनाफा पाया जा सकता है, जिससे कि देश में कुपोषण को दूर करने के लिए प्रति व्यक्ति फलों की उपलब्धता बढ़ाने एवं किसानों को आत्मनिर्भर बनाने में यह तकनीकी कारगर साबित हो सकती है। दोस्तों, आपके लिए एक प्रश्न है कि भारत देश में अर्थात अपने देश में प्रति व्यक्ति को कितने फलों का औसत प्राप्त होता है? तो दोस्तों, इस प्रश्न का आप उत्तर कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ कि प्रति व्यक्ति को फल उपलब्धता कितनी प्रतिशत होती है। अब बात करते हैं सघन बागवानी से होने वाले लाभ की। जो पहला लाभ है वो यह है कि भूमि एवं संसाधनों का समुचित उपयोग होता है। क्या पहला लाभ है? भूमि एवं संसाधनों का समुचित उपयोग होता है। अगला लाभ है वो है कि फलों की गुणवत्ता में वृद्धि होती है, अर्थात फल अच्छे और अच्छे से अच्छे फल प्राप्त होते हैं। अगला लाभ जो यह है कि बौने पौधे होने के कारण कटाई, छटाई, फलों की तुड़ाई, पौधे संरक्षण उपाय अपनाने में आसानी होती है, अर्थात जब पौधे छोटे होंगे तो उनकी कटाई छटाई भी आसानी से की जा सकती है। अगला जो लाभ है वो यह है कि भूमि एवं संसाधनों का समुचित उपयोग होना। और पांचवा है कि प्रकाश का समुचित उपयोग होता है, जिससे प्रकाश संश्लेषण क्रिया अधिक होती है और जो फसल होती है वो अच्छी होती है। अगला प्रश्न है कि अंतर्वर्ती फसलें क्या हैं, वर्णन कीजिएगा। दोस्तों, यह भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अंतर्वर्ती फसलें क्या होती हैं, इसका वर्णन कीजिएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद लगे तो आप वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि चैनल पर आने वाले इसी प्रकार के और भी वीडियो आपके लिए लाभदायक साबित हों। और दोस्तों, अगर आप वीडियो की PDF लेना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को सब्सक्राइब ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, जिसे आप ज्वाइन कर कर जिस आप PDF प्राप्त कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न क्या है कि अंतर्वर्ती फसलें क्या है, वर्णन कीजिए। तो आइए जानते हैं कि अंतर्वर्ती फसलें क्या होती हैं। तो बाग लगाने के शुरू में वर्षों में पौधे के बीच, अर्थात बाग लगाने के शुरू के वर्षों में पौधों के बीच काफ़ी जगह खाली रह जाती है। इस खाली जगह में कुछ फसलें उगाई जा सकती हैं, जिससे कृषकों को शुरू के वर्षों में आमदनी हो सके। अंतर्वर्ती फसलों का चुनाव वहाँ की जलवायु, मृदा, वर्षा की मात्रा और वितरण तथा सिंचाई की सुविधा पर निर्भर करता है।
जिसके लिए चुनी गई फसलें उथली जड़ वाली, शीघ्र पकने वाली तथा अच्छी पैदावार देने वाली होनी चाहिए। तो आप समझ चुके होंगे कि अंतर्वर्ती जो फसलें होती हैं वो क्या होती हैं, अर्थात बाग लगाने की शुरुआत के वर्षों में जो पौधे लगाए जाते हैं उनके बीच में जगह होती है खाली, उसके उनमें जो फसल उगाई जाए उनको अंतर्वर्ती फसलें कहते हैं, सीधी भाषा में कहा जाए अगर तब। इसके अतिरिक्त ये फसलें भूक्षरण एवं जल रोकने की क्षमता भी रखती हैं। ये फसल जल व पोषक तत्वों के लिए फल वृक्षों की प्रतिस्पर्धा नहीं होनी चाहिए। ऐसी उपयोगी फसलों में पपीता, स्ट्रॉबेरी, सब्जियां, चारे की फसल तथा दाल और फसलें उल्लेखनीय है। बाग में भारी फसलें लेने से बचना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, जिससे कि वीडियो आपके सभी दोस्तों के पास पहुँच कर उनके लिए भी लाभदायक साबित हो सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। जय हिंद, जय भारत।